स्वागत है आपका हिंदी स्पेस चैनल की स्पेस अपडेट सीडीज के एक नए एपिसोड में तो चलिए जान लेते हैं कि आज के टॉप स्पेस अपडेट्स कौन-कौन से हैं आज की पहली अपडेट 17 दिसंबर को इस रो के द्वारा लॉंच करे गए CMS-01 सैटलाइट को लेकर है जैसा कि आप सभी को यह पता है कि इस रो के द्वारा भारत की G7-12R सैटलाइट को 17 दिसंबर को लॉंच किया गया था अब इसी को लेकर आज एक नई अपडेट सामने निकल कर आई है आपको यह तो पता ही होगा कि इस सैटलाइट को PSLV XL रॉकेट की मदद से सब जियो स्टेशनरी ओर्बिट में डिप्लॉय करा गया था लेकिन आज इस रो के दोरा यह कंफर्म करा जा चुका है कि इस सैटलाइट के दोरा अपने सभी और्बेट करेक्शन मैन वेवस को पूरा कर लिया गया है और अब यह सैटलाइट अपने ओपरेशनल जियो सिंक्रनस ओर्बिट में प्लेस कर दी गई है और अब यह जो CMS-01 सैटलाइट है वह अपने सभी कम्मुनिकेशन प्रोग्राम को करने के लिए पूरी तरह से तयार है और इसके बारे में हम आपको अपने डीटेल वीडियो में पहले ही बता चुके हैं और इस सैटलाइट के बारे में डीटेल में जानने के लिए आप आई बटन पर जाकर यहां फिर डिस्किप्शन में दियेगा लिंक पर जाकर इसको देख सकते हैं आज की दूसरी अपडेट SpaceX के द्वारा लांच किये जाने वाले Crew 3 मिशन को लेकर है जैसा कि आपको यह पता है कि SpaceX के द्वारा अपने Crew 1 मिशन को सफल्दा पूर्बक लांच किया जा चुका है और अब SpaceX के द्वारा लांच किये जाने वाले उसकी Crew 3 मिशन के तहित International Space Station तक भीजे जाने वाले चार एस्टोनाट को भी सिलेक्ट कर लिया गया है अगर आपको SpaceX के द्वारा सिलेक्ट करे गए तीन एस्टोनाट के बारे में बता हैं तो यह तीनों ही एस्टोनाट NASA और European Space Agency को बिलॉंग करते हैं और इनके नाम NASA के एस्टोनाट राजचेरी, टॉम मार्शबर्न और European Space Agency के एस्टोनाट मैथियस मौरर सामिल हैं जिसमें की जो राजचेरी एस्टोनाट हैं वह क्रू 3 मिसन के कमांडर होने वाले हैं और टॉम मैर्शबर्न को इस मिसन के पालेट के रूप में सिलेक्ट करा गया है वहीं मैथियस मौरर को मिसन स्पेसलिस्ट की पोजिशन पर सिलेक्ट करा गया है बाकी स्पेस एक्स का यह जो क्रू 3 मिसन है इसको 2021 के अक्टूबर महिने में लाँच किये जाने के लिए सेडिल करा गया है और मार्च 2021 में स्पेस एक्स के द्वारा अपने क्रू 2 मिसन को लाँच किया जाएगा जिसमें कि नासा के चार एस्टोनॉट्स को इंटरनेशनल स्पेस इस्टेशन तक भीजा जाएगा और स्पेस एक्स के क्रू 1 मिसन को 2020 में पहले ही सफलता के साथ लाँच भी किया जा चुका है वैसे आपको बता दें कि नासा के द्वारा अपने एस्टोनॉट्स को रश्यन सोयूज रोकेट के वजाए अब स्पेस एक्स जैसी प्राइवेट स्पेस कमपनीज के कॉमर्सियल रोकेट्स की मदद से भीजा जाता है जिसकी कॉश नासा के द्वारा लॉंच करे जाने वाले अपने एस्टोनॉट्स मिसन से कम आती है बाकी क्या आप ये जानना चाहते हैं कि आखिर सोवियत यूनियन जो की एक टाइम में स्पेस सुपर पावर के नाम से जाना जाता था प्रेजेंट टाइम में रूस का स्पेस डेवलप्मेंट और इंटरनेशनल स्पेस से स्टेशन में क्या रोल है अगर आप इसके बारे में जानना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में एक बार जरूर बताएं आज की तीसरी अपडेट अमेरिका की न्यू स्पेस पॉलिसी को लेकर है अभी हाली में अमेरिका के करन्ट प्रेजिडेंट डोनाल ट्रम्प जिनका लाइफ पीरियड ऐसे प्रेजिडेंट मातर कुछ ही दिनों का बचा है उन्होंने USA की एक नई स्पेस पॉलिसी को रिवील करा है वैसे तो इस स्पेस पॉलिसी में डोनाल ट्रम्प जी के द्वारा काफी सारी स्पेस एक्टिविटीज करने का प्लान करा गया है लेकिन अगर आपको इस पॉलिसी की कुछ मोटी मोटी बाते बताएं तो इस पॉलिसी में ये बताया गया है कि स्पेस में मौझूद अमेरिका की कोश्टली एसेट्स को चाइना और रश्या के द्वारा अपनी अलग अलग तरह की एंटी सेटलाइट वैपन का यूज करके नुकसान पहुचाया जा सकता है और ऐसा करने की चाइना के द्वारा प्रेजन टाइम में कोशिस भी करी जा रही है और अगर चाइना के द्वारा ऐसा सच में किया जाता है तो आने वाले टाइम में अमेरिका को एक बहुती बड़ी प्रॉबलम फेस करनी पड़ेगी इसी को ध्यान में रखते हुए और अपनी dominance को space में बनाये रखने के लिए इस new space policy की announcement करी गई है इस new policy के तहट अमेरिका के दोरा बनाई गई अपनी new space force को operational कर दिया जाएगा और इसी policy में NASA के दोरा अपने astronauts को एक बार फिर से moon पर land करवाने के लिए 2024 में mission को launch किया जाएगा और इस बार moon पर American space force का एक permanent base भी बनाया जाएगा जिस बार American astronauts और उनके allies countries के दोरा अपने अपने astronauts को भेजा जाया करेगा वहीं NASA के दोरा मास पर भी crewed mission को भीजने के लिए plan करा गया है जो कि सायट 2028 से 2030 के बीच में SLS यानि की space launch system rocket के fully develop होने के बाद और इसकी मदद से NASA के astronauts को moon पर land करवाने के बाद ही इनको मास पर भीजने के लिए पूरी तरह से plan किया जाएगा वैसे अगर देखा जाये तो NASA के दोरा मास पर भीज़े जाने वाले human flight mission में इतनी परिशानी नहीं आईगी क्योंकि space X के दोरा भी अपना star ship rocket डेवलब करा जा रहा है जिसका main motive मास पर human flights को launch करना ही है वैसे आपको मास पर इंसानों के भीजने के बारे में क्या विचार है कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं आज की चौती अपडेट प्रॉक्सिमा सेंचूरी से आए mysterious electronic signal को लेकर है जैसा कि हमने आपको अपने कल के space update episode में यह बताया था कि हमारे sun के पडोसी star system प्रॉक्सिमा सेंचूरी से वैग्यानिकों को एक अजीब से radio signals रिसीब हुए है इसी को लेकर एक नई अपडेट यह निकल कर आ रही है कि जिन वैग्यानिकों के द्वारा इन signals को रिसीब करा गया है उनका यह कहना है कि वो इन radio signals पर research paper को तयार कर रहे है जिसके बाद इन signals के उपर आगे की research करी जाएगी वैसे यह जो signals है वै एक 980 MHz की narrow beam थी और यह हमारे पडोसी star system प्रॉक्सिमा सेंचूरी से आ रही थी जो की एक red dwarf star का planet system है और इसके orbit में कम से कम दो planets मौझूद हैं इन में से जो एक planet है मतलब की proxima century V वै अपने star के habitable zone में orbiting कर रहा है और वैग्यानिकों की माने तो इस proxima century भी planet की जो conditions हैं वहाँ पर हमें liquid water भी देखने को मिल सकता है और अगर इन signals को किसी electronic equipment का यूज़ करके भीजा गया है तो हो सकता है कि यहाँ पर किसी प्रकार की life मौझूद हो जो की हमसे contact करने की कोसिस कर रही हो लेकिन आपको यह भी बता दें कि जब NASA के दौरा इस पर आगे की research करी जाएगी तब NASA के दौरा एक statement जारी करके यह बताया जाएगा कि यह signals प्रॉक्सिमा सेंचूरी के किसी planet से नहीं आ रहे थे बलकि प्रॉक्सिमा सेंचूरी से कुछी lightius की दूरी पर मौझूद इस टार के nebula बनने की वज़ा से प्रतवी तक पहुँचे थे बागी आपका मेरे इस statement के ओपर क्या विच्चार है एक बार comment section में जरूर बताएं तो आज की इस वीडियो में बस इतना है अगर आपको ये वीडियो informative लगी हो तो इस वीडियो को like और share करने के साथ साथ Hindi Space चैनल को subscribe कीजिए ऐसे ही और वीडियो को देखने के लिए तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जै भारत